नमस्ते बच्चों, मैं जयश्री, हिंदी अध्यापिका, आप सबको Shri Gokulam public school Guruvayur online class के लिए स्वागत करती हूँ।
Part नौ LESSON 9 वीरांगना रानी चेन्नम्मा। वीरांगना ब्रेव वुमन। मन से मुख से रानी कहकर किसे बुलाया जाता है? रानी, क्वीन। कुछ प्रसिद्ध महिलाओं के नाम बताइए जिनके नाम के साथ रानी शब्द जुड़ा हो। रानी चेन्नम्मा काकतीय राजवंश की राजकुमारी थी। Rani Chennamma was the princess of the Kakatiya dynasty. उनका जन्म 23 अक्टूबर 1778 में दक्षिण के कित्तूर, कर्नाटक में हुआ था। She was born on October 23, 1778 in Kittur, Karnataka, in the south. उनके पिता का नाम राजा दुल्पा और माता का नाम रानी पद्मावती था। Her father's name was Raja Dulpa and mother's name was Rani Padmavati. राजा रानी ने उनका पालन पोषण राजकुमारों की भांति किया। The king and queen raised her like a prince. वे संस्कृत, मराठी, कन्नड़ और उर्दू भाषा की ज्ञाता थी। She knew Sanskrit, Marathi, Kannada and Urdu languages. वे अस्त्र शस्त्र चलाने और युद्ध कला में निपुण थी। She was proficient in weaponry and martial arts. शब्दार्थ, वर्ड मीनिंग। राजवंश, डायनास्टी। माता पिता, पेरेंट्स।
ज्ञाता नॉलेजेबल, संपन्न प्रोस्परस, गद्दी थ्रोन, हमला अटैक, राजकुमारी प्रिंसेस, पालन पोषण ब्रिंग अप, निपुण एक्सपर्ट, मृत्यु डेथ, संतान चाइल्ड, सहयोगी companion. Children, write and study these meanings. पाठ से आगे इन वीरांगनाओं को पहचान कर इनके नाम से मिलाइए। Recognize these brave women and match them with their names. Lakshmi Bai, Begum Hazrat Mahal, Madam Bhikaji Cama, Annie Besant, Sarojini Naidu, Aruna Asaf Ali.
वीरांगना रानी चिन्नम्मा। रानी चिन्नम्मा काकतिया राजवंश की राजकुमारी थी। उनका जन्म 23 अक्टूबर 1778 में दक्षिण के कित्तूर, कर्नाटक में हुआ था। उनके पिता का नाम राजा धूलप्पा और माता का नाम रानी पद्मावती था। राजा रानी ने उनका पालन पोषण राजकुमारों की भांति किया। वे संस्कृत, मराठी, कन्नड़ और उर्दू भाषा की ज्ञाता थीं। वे अस्त्र शस्त्र चलाने और युद्ध कला में निपुण थीं। चिन्नम्मा का विवाह कित्तूर के राजा मल्ल सर्ज के साथ हुआ। कित्तूर एक छोटा, स्वतंत्र और संपन्न राज्य था। चिन्नम्मा ने एक पुत्र को जन्म दिया, किंतु जल्दी ही उसकी मृत्यु हो गई। कुछ दिनों बाद राजा भी चल बसे। राजा मल्ल सर्ज की मृत्यु के बाद उनकी बड़ी रानी रुद्रमा का पुत्र शिवलिंग रुद्र सर्ज गद्दी पर बैठा। वह रानी चिन्नम्मा की मदद से राजकाज चलाने लगा। शिवलिंग की कोई संतान नहीं थी। उसने एक बालक को गोद लिया। कुछ दिनों बाद शिवलिंग की भी मृत्यु हो गई। अब रानी चिन्नम्मा राज्य का कामकाज संभालने लगी। अंग्रेजों की नजर इस छोटे से राज्य पर पड़ी। शिवलिंग के मरते ही सन 1824 में धारवाड़ के कलेक्टर थैकरे ने अपने 500 सिपाहियों के साथ कित्तूर पर हमला कर दिया। रानी चिन्नम्मा के सैनिकों ने थैकरे को खदेड़ दिया। वह अकेले ही अंग्रेजों पर भारी पड़ी। सचमुच ही वीरांगना थी रानी चिन्नम्मा।
Hope you all enjoy my class. One YouTube URL, notes and questions are attached with this video. Learn well and stay safe.